खुसी खुसी निकले थे बरात जाने के लिए और पहुच गए हवालात नमस्कार मैं हूँ राजन कुमार आप देख रहे हैं न्यूज पियार भागलपूर से इस बग जो खबर आ रही है आप सूनकर हैरान हो जाईएगा पुरा परिबार बरात जाने के लिए निकले थी एक एसकारपिव में नो लोग सवार थें और भागलपूर से जमालपूर बरात जाना था रास्ते में ही नो यूबक रुके और सराब की चुसकी लेने लगे किसी ने पुलिस को सूचना दे दी और पुलिस ने रंग में भंग डाल दिया और बीच रास्ते में ही नो की गिरफतारी हो गई मोके पर से एक बोतल सराब भी पुलिस ने बरामत किया और करवाई करते हुए नो को हावालात का धर्सन करा दिया बरात तो दूर की बात साहब जेल पहुँच गए देखिए वीडियो बहुआ जाओ झाली प्राइब अगिए वीडियो तो आपने देखा किस तरह से सराब पार्टी और बीच रास्ते में ही सराब की चुषकी ले रहे थे और वो लोग सोच रहे थे कि सराब की चुषकी लेने के बाद बाद में सामिल हो जाएंगे लेकिन उन्हें क्या पता था कि बीच रास्ते में सराब पीना महंगा पर जाएगा और हावालात का चक्कर काटना परेगा पुलिस ने नो पे करवाई करते हुए जेल भेज दिया है वहीं कुछ बराती जो पहुँचे थे वो लोग भी हैरान है और थाने पहुँचे तो माजरा कुछ और ही समझ में आया नो लोग बीच रोट पे ही गारी रोक कर सराब का सेवन कर रहे थे इस सराब बंदी में आखिर सराब कहां से आती है ये भी एक चिंता की भी सही है हाला की नो पे करवाई करते हुए पुलिस ने सभी को जेल भेज दिया है अपने सायोगी हीरा लाल के साथ राजन कुमार नीज प्यार पटना